दोस्तों stock market में लगातार डेली बहुत सारे नए रिटेल इन्वेस्टर्स एंटर करते हैं, लेकिन वो सभी इन्वेस्टर्स अगले बीस साल तक stock market में नहीं रहने वाले। तो आज दोस्तों मैं बात करूंगा कि वो क्या कॉमन मिस्टेक्स है जो एक रिटेल इन्वेस्टर कर रहे हैं जिसकी वजह से वो लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट नहीं कर पाते। और मैं चाहूंगा कि आप लोग ये गलतियां ना करें ताकि आप लोग लॉन्ग टर्म में एक अच्छी वेल्थ क्रिएट कर पाएं। दोस्तों सबसे बड़ी गलती जो आज रिटेल इन्वेस्टर करते हैं और हमेशा से करते आए हैं कि वो stock market को एक जुए की तरह समझते हैं, ऐसा जरिया समझते हैं जहां से आप क्विकली रिटर्न्स कमा सकते हैं। लेकिन दोस्तों stock market एग्जैक्टली इसका उल्टा होता है। अगर आप ये सोचेंगे कि आप शॉर्ट टर्म में तीन चार छह महीने में कुछ ऐसा stock market में कर देंगे कि आप बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट कर लेंगे, तो आप बहुत ही जल्दी stock market से आउट हो जाएंगे। लेकिन अगर आप stock market से जो अपनी एक्सपेक्टेशन है उसको लिमिटेड रखेंगे और लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोचेंगे तो आप एक लॉन्ग टर्म में अच्छी वेल्थ क्रिएट कर पाएंगे। अब होता क्या है दोस्तों कि जब हम फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसा डालते हैं तो हम पाँच छह परसेंट की रिटर्न से भी बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड रहते हैं, लेकिन stock market में अगर हम बारह परसेंट की भी रिटर्न मिलती है तो हमें कम लगने लगती है। लेकिन दोस्तों आपको यही चीज़, यही गलती नहीं करनी है। अगर आप stock market में आज एंटर कर रहे हैं या आप stock market में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको अपनी जो रिटर्न की एक्सपेक्टेशन है उसको लिमिटेड रखना है और आपको ये सोचना है कि जैसे कि लाइफ में अब आप जब तक जिएंगे आपको इन्वेस्टमेंट करनी है। ये कोई शॉर्ट टर्म तरीका नहीं है पैसा कमाने का, लॉन्ग टर्म में वेल्थ कमाने का जरिया है stock market. और अगर आप लॉन्ग टर्म में बारह परसेंट की भी रिटर्न जनरेट करते हैं तो आप फिक्स डिपॉजिट से डबल रिटर्न जनरेट करेंगे। तो आपको अपने माइंड में वो चीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है, क्योंकि आज आप देखेंगे यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर मिल जाएंगे जो आपको शॉर्ट टर्म में रिटर्न्स कमाने की बातें कर रहे हैं। आपको बोला जा रहा है कि डेली आप चार कंपनीज खरीदिए, एक चार कंपनीज बेचिए, डेली आप कॉल ऑप्शन बाय ऑप्शन खरीदिए। वो सब चीज़ों में अगर आप पड़ जाएंगे तो आप बहुत ही जल्दी stock market से आउट हो जाएंगे। तो आप रिटर्न्स की एक्सपेक्टेशन बहुत लिमिटेड रखिए और लॉन्ग टर्म के एंगल से अगर आप सोचेंगे तो आप आराम से लॉन्ग टर्म में रिटर्न्स जनरेट कर पाएंगे। दूसरी चीज़ दोस्तों जो गलती स्टॉक इन्वेस्टमेंट में हर रिटेल इन्वेस्टर करता आ रहा है, दोस्तों इस बात को शुरू करने से पहले मैं आपको वॉरेन बफे का एक कोट बताना चाहूंगा जो काफ़ी फेमस कोट है, the best investment is in yourself. तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको stock market में लंबी अच्छी रिटर्न्स कमानी है तो आपको stock market से जो ट्रेंड्स हैं उनके बारे में पता होना चाहिए, जो फाइनेंस में नई चेंजेस आ रहे हैं उनके बारे में आपको रेगुलरली अपडेट रहना बहुत ज़रूरी है अगर आप लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको सीखना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए दोस्तों आज मैं आपको बताना चाहता हूं Seekho के बारे में। Seekho एक ऐसा करियर एक्सेलरेटर है जहां से आप बहुत अच्छी तरह के से अलग अलग फाइनेंस की चीजें सीख सकते हैं, अपने आप को अपडेट कर सकते हैं। Seekho की एक मेंबरशिप है सिलेक्ट, जिसमें आप फाइनेंस के बारे में सब कुछ सीख सकते हैं। यहां पर आपको चालीस प्लस इंडस्ट्री गुरु से सीखने को डायरेक्टली मौका मिलता है। यहां पर आपको टॉप सी ई ओ से इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है। टॉप लीडर्स, इन्फ्लुएंसर्स जैसे कि अंकुर वरीको, राज शमानी, प्रशांत टंडन और रणवीर अलाहाबादी जैसे लोगों से आपको डायरेक्ट इंटरेक्शन करने का मौका मिलता है। बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइजेस में आप यहाँ पर जाकर मेंबरशिप ले सकते हैं और आप फाइनेंस के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं। और अगर आपको ये मेंबरशिप ज्वाइन करनी है तो नीचे मैंने लिंक दे दिया है और अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करते हैं तो आप एडिशनल ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट भी यहाँ पर ले सकते हैं। तीसरी चीज दोस्तों जो आपको हमेशा याद रखनी है stock market में वो है एसेट एलोकेशन। एसेट एलोकेशन एक ऐसी चीज है जिस पे कोई भी ध्यान नहीं देता है, स्पेशली जब आप एक बिगिनर होते हैं, आप stock market में इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं तो आप एक एसेट एलोकेशन जैसी चीज को कंप्लीटली अवॉइड कर देते हैं। वो बहुत ज्यादा जरूरी है, आपको अपना रिस्क समझना है और उसके हिसाब से एसेट एलोकेशन करना है। अब एसेट एलोकेशन किस हिसाब से करना है तो देखिए मैं एक जनरल रूल आपको बता देता हूं, हंड्रेड माइनस your age. तो मान लीजिए आज अगर आप थर्टी ईयर्स के हैं तो hundred minus thirty, seventy percent पैसा आप इक्विटी में लगा सकते हैं और थर्टी परसेंट पैसा आप डेट में लगा सकते हैं। डेट में लगाने का मतलब ये नहीं है कि आप डेट फंड्स खरीद लेंगे। डेट में आपका बात आ जाती है P P F, R B I bonds, जो सेफर इंस्ट्रूमेंट है पहले आप उसकी तरफ जाइए, उसके बाद आप एक दो परसेंट ज्यादा पैसा कमाने के लिए और इंस्ट्रूमेंट में जा सकते हैं। अब ये जो मैंने हंड्रेड माइनस एज का आपको रूल बताया, ये कोई बहुत ऐसा रूल नहीं है कि आपको इसको फॉलो ही करना है, ये मैं एक जनरल रूल बता रहा हूं। अगर आप मॉडरेट रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर हैं, अगर आप थोड़ा कम रिस्क लेना चाहते हैं तो आप उस हिसाब से अपनी एसेट की एलोकेशन भी चेंज कर सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी भी कर सकते हैं, लेकिन आपको रिस्क समझकर एसेट एलोकेशन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब मार्केट गिरती है तो अगर आपका एसेट एलोकेशन नहीं होता है सही, आपने सारा पैसा इक्विटी में ही लगा रखा होता है, तो आपको बहुत ज्यादा डर लगता है, घबराहट होती है और हो सकता है आप उस डर में पैसा कुछ अपना बेच दें, लॉस में आप बुक कर लें, क्योंकि ऐसा बहुत सारा मैंने देखा है। जब अभी रिसेंट में मार्केट Nifty की बात अगर हम करते हैं, पंद्रह छह सौ के आसपास गई थी, बहुत सारे लोगों ने ये गलती की कि उन्होंने अपने पैसे निकाल लिए और आपने देखा है कि मार्केट उसके बाद से पंद्रह सौ पॉइंट ऊपर चली गई। तो ये चीजें आपको अवॉइड करनी है अगर आपको, तो आपको एसेट एलोकेशन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। चौथी चीज दोस्तों, हमेशा मैं आपको बोलता हुआ आ रहा हूं, इमरजेंसी फंड आप जरूर बनाकर रखिए। बहुत सारे लोगों को लगता है कि यार stock market में रिटर्न कमाने का लेना देना क्या है इमरजेंसी फंड से, तो इसमें मैं आपको एक चीज क्लैरिफाई करता हूं कि जब मार्केट बहुत ज्यादा गिर जाती है, मान लीजिए जब मार्केट पंद्रह छह सौ के आसपास गई थी, तब आपके पास कोई इमरजेंसी खर्चा आ जाता है और अगर आपके पास उस वक्त इमरजेंसी फंड नहीं है तो आप क्या करेंगे, आप stock market से लॉस में अपना पैसा निकालेंगे, क्योंकि वो इमरजेंसी ऐसी है कि आप उस वक्त मार्केट की कंडीशंस नहीं देखेंगे और वहां से आप पैसा निकालकर लॉस में उस पैसे को खर्च करेंगे। वहीं दोस्तों अगर आपके पास एक इमरजेंसी फंड तैयार होता जहां पर आप आराम से जो उसको यूज कर पाते, तो आपको अपनी stock market की जो इन्वेस्टमेंट है उसको छेड़ना नहीं पड़ता और आपको लॉस में बुक नहीं करना पड़ता। तो जो एक इमरजेंसी फंड है आपका, वो आपको एक अच्छी कुशन देता है मार्केट से पैसा ना निकालने का। तो वो चीज आप हमेशा करके चलिए। इमरजेंसी फंड कैसे क्रिएट करना है उस पर मैंने कई बार बात की है। इमरजेंसी फंड में दोस्तों आपको सिंपल से ये करना है कि थोड़ा थोड़ा पैसा अपना डेली हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा सेव करते हुए चलना है और इमरजेंसी फंड में ट्रांसफर करना है। इमरजेंसी फंड बेस्ट है कि आप सेविंग अकाउंट में रखिए, क्योंकि वो ऐसा पैसा है कि आप कभी भी निकाल सकते हैं। इवन मैं बोलूंगा आपको कि आपको liquid fund, ultra short term funds में भी रखने की जरूरत नहीं है। सेविंग अकाउंट्स में कुछ पैसा रखिए, जरूरी नहीं है कि सभी पैसे पे हम बारह परसेंट की रिटर्न कमाएं, कुछ पैसे पे हम तीन परसेंट की रिटर्न भी कमाएंगे। वो है हमारी इमरजेंसी फंड। तो इमरजेंसी फंड अपना जरूर ख्याल रखिए, बहुत जरूरी चीज है इमरजेंसी फंड अपना क्रिएट करना। और दोस्तों आखिरी चीज जो मैं यहां पर आपको बोलूंगा वो ये है कि अगर आपने किसी खराब कंपनी में इन्वेस्ट कर दिया, आपको पता भी चल गया कि वो कंपनी खराब है, तो आपको एक चीज माननी है कि हर इन्वेस्टर, चाहे वो बड़े से बड़ा इन्वेस्टर है, हर इन्वेस्टर ये गलती करता है कि वो कभी कभी खराब कंपनी में इन्वेस्ट करता है, चाहे आप किसी भी इन्वेस्टर की बात करें। तो आपको अपनी उस गलती को एक्सेप्ट करके टाइमली उस कंपनी से निकल जाना है। लेकिन इन्वेस्टर्स यहां पर क्या करते हैं, जैसे उसका शेयर गिरता रहता है आप उसको एवरेज करते जाते हैं और उस खराब कंपनी में अपना और ज्यादा पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं। इसका रीसेंट एग्जांपल मैं आपको पेटीएम का बताता हूं। काफी सारे इन्वेस्टर्स के साथ ये हुआ है। दो हज़ार पे उनको I P O allot हुआ था पेटीएम का, वो गिर के पंद्रह सौ सोलह सौ के पास आया, इन्वेस्टर्स ने और उसको एवरेज कर लिया, फिर वो हजार आया, उन्होंने और उसको एवरेज कर लिया, और वो फिर अब गिर के पांच सौ छह सौ के आसपास आ गया है। और अब सभी इन्वेस्टर्स जिनका एवरेज जो दो हज़ार पंद्रह सौ हजार रुपए पे उसको एवरेज करते हुए आ रहे थे, वो अब वहां पर फंसा हुआ फील कर रहे हैं, क्योंकि जिसने हजार रुपए पे भी एवरेज किया था वो भी, उसका भी चालीस परसेंट डाउन आज उसका भी शेयर दिख रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी गलती हो जाती है इन्वेस्टर से, जो आप एक्सेप्ट नहीं कर पाते कि मैंने खराब कंपनी में इन्वेस्ट कर दिया है, मुझे इस कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करना था, और धीरे धीरे आपकी जो वेल्थ है वो कम होती जाती है। इसलिए मैं आपको यही बोलूंगा कि अगर आपने खराब कंपनी में इन्वेस्ट कर भी दिया है तो कोई बात नहीं, सब इन्वेस्टर्स करते हैं, आपको एवरेज नहीं करना है लगातार, आपको ये देखना है कि आप कब उस कंपनी से फटाफट निकल पाएं। और जो पेनी stocks हैं उसको आप देखिए कंप्लीटली अवॉइड करिए। ये सारी पंप एंड डंप की स्कीम्स चल रही हैं जो रिटेल इन्वेस्टर्स को चिपका दी जाती हैं। जैसे कि मैं रिसेंट एग्जांपल में आपको तीन चार कंपनीज बता देता हूं। Tata tele services, J P power, Suzlon energy, Brightcom, ये सारी ऐसी कंपनीज हैं जहां पर इन्वेस्टर्स, अगर आप इनकी शेयर होल्डिंग भी उठाकर देखेंगे, धीरे धीरे रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग बढ़ती जा रही है और foreign institutional direct institution investor की होल्डिंग कम होती जा रही है। और जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनको ये लग रहा है कि उन्होंने एक मल्टी बैगर स्टॉक ढूंढ लिया है। तो मैं आपको यही बोलूंगा कि मल्टी बैगर स्टॉक ढूंढने के चक्कर में अपनी वेल्थ कम करने से अच्छा है कि आप उन स्टेबल कंपनीज में इन्वेस्ट करें जो आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न्स दे सकता है। इस पे मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो भी बनाई थी, पंद्रह कंपनीज जो लॉन्ग टर्म में आपको अच्छी रिटर्न्स दे सकती हैं, आप वो वीडियो भी जाकर देख सकते हैं, एक अच्छा रेफरेंस पॉइंट आपको वहां से मिल जाएगा। तो दोस्तों ये सारी चीजों का आप जरूर ख्याल रखिए। और मैं जैसे आपको हमेशा बोलता हूं एक एग्जाम्पल देकर कि देखिए सचिन तेंदुलकर जिसने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं क्रिकेट में, उन्होंने वो रन्स एक दिन में नहीं बनाए थे। चौबीस साल के उनके बड़े करियर में एक एक करके उन्होंने उस रन को जोड़ा था, तब उन्होंने इस लॉन्ग टर्म में वो अपने रन्स क्रिएट किए थे। तो आप भी वही चीज सोचिए कि आपको भी लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएट करनी है तो बीस पच्चीस साल आपको देने पड़ेंगे। थोड़ा थोड़ा करके आप पैसा stock market में लगातार डालते रहिए, बीस पच्चीस सालों में आपकी भी बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट हो जाएगी। और दोस्तों आखिरी में मैं यही बोलूंगा आपको कि अगर आपको Seekho की मेंबरशिप ज्वाइन करनी है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप अगर मेरे कूपन कोड से यूज करेंगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी यहां पर मिल जाता है। तो आप जरूर आज जाके सिलेक्ट Seekho सिलेक्ट को ज्वाइन करें। मेरी तरफ से बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।